दोस्तों, कौन नहीं चाहता कि उसका अपना एक आशियाना हो, यानी प्यारा सा घर हो, जिसे वो बड़े प्यार से सजाए और संवारे। लेकिन उसी प्यारे से आशियाने पर किसी की बुरी नज़र ना पड़े, इसके लिए हम तरह तरह के tribal mask यूज़ करते हैं। यही tribal mask या नज़र बट्टू अगर हम ऑनलाइन सर्च करें तो करीब करीब 400 से 800 के बीच में मिलते हैं। लोकल मार्केट का भी कमोबेश यही हाल है। तो आज मैं आप लोगों के साथ दो तरीके से mask बनाने का प्रोसीजर शेयर करूंगी और इनको मैंने विद इन थर्टी रुपीज़ बनाया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। इसके लिए सबसे पहले मैंने cardboard के दो पीस लिए और एक साइड से राउंड शेप दिया। अब मुझे इसे राउंड फोल्ड भी करना था, तो फोल्ड करने के लिए मैंने इसके ऊपर सबसे पहले पानी लगाया और उसको कोल्ड ड्रिंक की बॉटल पे जूट रोप की हेल्प से बांध दिया ताकि ये उसी का शेप ले ले। ड्राई होने के बाद जब मैंने इसे निकाला तो इसका शेप बिल्कुल वैसा ही था जैसे मुझे चाहिए था। अब ऊपर के साइड मैंने दो होल किए। अब मैंने putti और पानी का एक पेस्ट रेडी किया और इसका एक कोट cardboard के पीसेस के ऊपर किया और इसके बाद मैंने इसे चार पाँच घंटे के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ दिया। और देखिए ड्राई होने के बाद ये कुछ इस तरह से लग रहा है। अब मैंने एक putti का डो रेडी किया है, तो इसको हम अच्छे से मैश करेंगे ताकि ये फटे नहीं। और अच्छे से मैश करने के बाद देखिए ये कितने आराम से बेलन से हम इसको बेल पा रहे हैं। दूसरे साइड में मैंने ग्लू और पानी का पतला सा पेस्ट रेडी किया है और mask पे ये पेस्ट लगाते जाएंगे और उसके बाद putti की एक लेयर चढ़ाते जाएंगे। तो इस तरह से मैंने पूरे mask को कवर किया और इसी तरह से मैं बैक में भी इसको कवर कर लूँगी। इसको इवन करने के लिए पानी की हेल्प से फिंगर से हम इसे इवन करते जाएंगे। Mask पे मैंने जो putti लगाई थी वो ड्राई होने के बाद मैं फेस की डिटेलिंग करूँगी, तो उसके लिए मैंने फिर से डो रेडी किया और छोटे-छोटे पीसेस में फेस पे लगाऊंगी जैसा कि मुझे रिक्वायरमेंट है, जैसे कि आईज़ रेडी करनी है, लिप्स रेडी करनी है, नोज़ बनाने हैं। ये नज़र बट्टू मेरे प्यारे से घर को बुरी नज़र से तो बचाते ही हैं, साथ में हमारी बालकनी, एंट्रेंस या गार्डन की शोभा भी बढ़ाते हैं। डिटेलिंग के टाइम आप craft टूल्स या फिर ब्रश का बैक साइड या नाइफ, इस तरह की चीज़ों का यूज कर सकते हैं, जो कि मैं भी कर रही हूँ। तो जब भी मुझे putti लगानी होगी तो उससे पहले मैं ग्लू लगाऊंगी वो ताकि वो अच्छे से स्टिक हो जाए और फिर ये बाद में भी नहीं छूटता। साथ में पानी की हेल्प से इसको थोड़ा सा स्मूथ टेक्सचर दूंगी। इस तरह से फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है और देखने में बिल्कुल मार्केट जैसा ही दिखेगा।
और देखिए दोनों ही फेस का स्ट्रक्चर रेडी हो गया। अब मैं इसे कलर करूँगी। तो फर्स्ट कोट के लिए मैंने स्प्रे paint का यूज़ किया है, तो मेरे पास ग्रीन कलर का स्प्रे paint रखा हुआ था और थोड़ा सा बीच बीच में शैडो देने के लिए मैंने थोड़ा सा हल्का सा पानी में मिक्स करके ब्लैक कलर का यूज़ किया है। इससे आईज़ के पास या जहाँ भी डार्क इम्प्रेशन देना था वहाँ पे मैंने इसे लगाया। कलर चॉइस आपके ऊपर है और आप इसमें कोई भी कलर कर सकते हैं। इसी तरह से आप ऑयल कलर या फिर फैब्रिक कलर किसी भी कलर का यूज़ करें। तो मैंने यहाँ पे फैब्रिक कलर ही ज़्यादा यूज़ करे हैं, कुछ कलर नहीं थे तो मैंने ऑयल कलर भी यूज़ कर लिया है। कलर लॉन्ग लास्टिंग रहे इसके लिए मैंने ऊपर से एक कोट क्लियर वार्निश का किया। इससे शाइनिंग भी बहुत अच्छी आती है और कलर भी लॉन्ग लास्टिंग रहते हैं। डेकोरेट करने के लिए मैंने कुछ बीड्स, स्टोन और बीड्स की लड़ यूज़ करी है। और देखिए इस टाइप के स्टोन और बीड्स लगाने के बाद इनकी शोभा और ज़्यादा बढ़ गई और ये देखने में और ज़्यादा खूबसूरत दिखने लगे। तो मैंने ग्लू की हेल्प से इनको स्टिक किया और देखिए धीरे धीरे करके एक लगभग पूरा रेडी हो गया है। बस ज़्यादा स्टोन नहीं लगाने हैं मुझे, बैंदे में और नथ में लगाने हैं ताकि देखने में सुंदर लगे। नेक्स्ट DIY के लिए मैंने cardboard के दो पीस लिए और उनको थोड़ा सा फेस की शेप में कट किया और साइड से मैंने ईयर्स भी उसमें कट किए और इनको भी मैंने उसी तरह से डिटेलिंग करके इस पर कलर कर लिया। इनको डिफरेंट सा लुक देने के लिए मैंने आयरन के वायर में putti के बीड्स लगाए हैं। ये बीड्स मैंने खुद ही बनाए हैं और आयरन में फिक्स कर दिए। इस तरह से मैं इनको कलर करके ये एक अच्छा सा ईयर रिंग का शेप ले लेंगे और mask पे लगाने के बाद ये बहुत खूबसूरत लगने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको कौन सा मास्क ज़्यादा पसंद आया कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आज आपको वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe my video और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।